हमारा सिमान्चल बिहार का एक संवेजंसिल इलाका है बोट बैंक की राजनी जी करने वालों ने पूर्णिया और सिमान्चल को अवेद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है तो को दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी एंडिये सरकार ने सिमान्चल के भागे को बदलने के लिए आकांक्षी जीला और अब आकांक्षी ब्लोक ऐसी बहुती महत्वा कांक्षी योजना चलाई आज एंडिये सरकार मखाने को सूपर फूर्ड के रुप में प्रमोड कर रही है तो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठी में रखना चाहते है सम्विधान उनकी आखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधाने की ववस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथन और प्रांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिज जी ने ही इसका उद्गाटन किया था भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुरण देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ मौरिय सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जैनती भी है उनसे प्रणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आसिरवाद देने आये हैं इंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी ज्यादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उत्सा बता रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार विक्सित भारत के लिए चार जोन, चार जोन, चार जोन, साथियों, आज एंडिये सरकार के लिए वंचित सोसित वर्ग हमारी पहली प्रास्विक्ता है, जिसको किसी ने नहीं पुछा, हम उसको पूझ रहे हैं, एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछड़ा कहकर पिछ़ा छुड़ा लेती थी, बिहार की सरकारें सिमान्चल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी, लेकिन हम ने सिमान्चल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है, इंडिये सरकार ने सिमान्चल के भाग्य को बदलने के लिए, आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई, आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगब बनाई है, मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बदाई देता हूँ, साथियों, आपका उच्छा अद्भूत है, ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा, तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा, तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके, इसलिए मेरी आपसे प्रांथना है, कि आपके नारे, आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें तो अच्छा होगा, करेंगे मेरी बात को, मेरी बात को मानेंगे, बिहार के लोग इतने बढ़िया है, यहां के नवजवान इतने बढ़िया है, कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं, यह मेरा सवभाग्य है, साथियों, बिहार और पुर्णिया के पास, सामर्थ की कभी कमी नहीं थी, हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है, बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है, पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है, बिहार का 20 प्रतीशत मखाना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते हैं, हमने आपके इस सामर्थ को प्रोचान दिया, नतीजा ये हुआ कि आपने मखाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया, आज एंडिये सरकार मखाने को सूपर फूर्ड के रुप में प्रमोट कर रही है, मोटे अनाच यानि स्री अन्नकी तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है, आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा, मोदी ने दुनिया के बड़े-बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाच खिलाया, कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें, अमोटा अनाच गरीब का खाना नहीं, अमीरों का खाना बन रहा है, इसका फाइदा सीधे हमारे किसानों तक पहुँच रहा है, मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए, हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई, और अब तो मक्के से एथनॉल भी बनाया जा रहा है, देश का पहला, पूरे भारत का पहला, ग्रीन फिल्ड, एथनॉल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है, हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था, साथियों, कृष्ची और उद्ध्योग के इन आवसरों को गती देने के लिए, पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रास्टेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है, कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूति करन लोकारपन किया था, हमारी सरकार सिमानचल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही हैं, और अब तो वो दिन धूर नहीं, जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उत्रेगी, हमारी सरकार सिमानचल में बंदे भारत, नमो भारत, जैसी टेनों के जरिये, कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्पस्विदाओं के लिए भी काम करेंगी, साथियों, मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है, इसलिए गाउं, गरीब, दलीट, बंचीट, दसकों से, जिन समस्याओं से जूज रहे थे, मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है, देश के पचीश करोड़ गरीबी से बहार तब आये, जब हमने दिन, रात उनके लिए मेहनत की, देश के चार करोड़ गरीबों को पी-एम आवा तब मिला, जब आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया, देश के पचास करोड़ से जादा दलीतों, वंचीतों, गरीबों का बैंक में खाता तब खुला, जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मौका दिया, करोड़ों माताओं बैनों को चूले के दुए से मुक्तितम मिली, जब मोदी ने उज्वला सिलिंडर देकर उनकी सूद ली, देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा, जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बढ़ाया, आज ग्यारा करोर छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है, इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच, महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है, लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है, जो काम हुआ है न, वो तो ट्रेलर है, ट्रेलर, अभी हमें पूर्णिया को, सीमांचल को, बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है, कई बार लोग बूतते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पाइदान पर खड़ा व्यक्ति, हमारा दलीत, पिछडा, आदिवासी, ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है, ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है, क्योंकि ये ही समाच सबसे ज़्यादा गरीबी से प्रभावित है, और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है, मोदी के उपर अपने इस समाच का, बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है, इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले, सम्विधान को आस्था का स्थान मिले, सम्विधान के प्रती, देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो, सम्विधान की भावना को हर देश वाची तक कहुताने के लिए लगातार काम किया है, हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साथ के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्टों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और समसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ है इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अमरत महोचों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का परवम मनाना है हमने ताय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरवसाली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्व बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ्थी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधान एक व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे है लेकिन इनके मनसुबे कामियाब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के काम कायश के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जर्वत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीट बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को कह दीजिये अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथियों पिछले दस वर्सों में एंडिये सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है एंडिये के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते थे सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्या भी आता था आपका मन करता था ना कि इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आँखे दिखाता था वो कटोरा लेकर बटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहां लागू नहीं होता था यह मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मीर से आपकी इच्छा थी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो यह गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे यह कहते थे कि तिन सो सत्तर हटी तो कश्मीर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दो एंड हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वालों के मन्सूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बढ़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे हैं गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इने बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते हैं साथियों हमारा सिमांचल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजरीजी करने वालों ने पूर्णिया और सिमांचल को अवैद गुश्पेट का ठिकाना बनाकर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद, वंचीत, पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्वर सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल की सुरक्षा स्ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A. का विरोत कर रहे है वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिजी के नेत्रत्व में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की वापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बकरी खाए अचार भाव ये महनत गरीब जंता करें और मलाई ये आरजेडी वाले लूटें मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल ब्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथ्यों पुर्णिया से एंडिये उमिद्वार प्री संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्र गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पुर्णिया और कटिहार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर-गर जाओगे पोलिंग बुद्ध जीतोगे पोलिंग बुद्ध जितना है जीतोगे हर पोलिंग बुद्ध जितना है जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद घर घर जाईए और जाकर के सबसो कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखे मेरा प्रणाम पहुंचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पलपल आपके नाम मेरा पलपल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 for 2047 विक्षित भारत के संकल्प को पुरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद